आप अक्सर चाहते हो ना कि कुछ ऐसा रेमेडी हो जो आप एक बार बनाओ और महीने भार इस्तिमाल करो और साथ ये साथ वापके लिए यूसफुल और एफेक्टिव भी हो तो येस आज का वीडियो वही है हम लोग आज इस वीडियो में एक ऐसा हेर स्पा क्रीम बनाएंगे जो ना कि सिर्फ बालों से डैंडरफ दूर करेगा आपके बालों का ज़र्णा रोकेगा आपके बालों को स्मूद और शाइनी बनाने वाला है और आप उसे स्टोर करके लंबे टाइम तक रख सकते हो डियर फ्रेंड्स एक ऐसा हेर स्पा क्रीम जो कि आपके बालों के लिए एक मैडिसिन जैसा हो बहुत मुश्किल होता है लेकिन मैं आपको बहुत ही आसानी से घर पर बनाना सिखाऊंगी पूरी प्रसिजर के साथ देखिए इसके लिए मैं ले रही हूँ नीम लीफ्स अक् पानी पत्या है आपको सच बता रही हूँ इसलिए थोड़ी यह ड्राइ है बट इसको आपने पानी में डिप करना है और आदा पानी पका कर रख लेना है जैसे कि मैं आपको अकसर बताती हूँ एक एक एंटिबैक्टिरियल वाटर है जो कि आपके बालों से हर तरह की प्र और फाइनल इंग्रिडेंट हमारा इसमें है जो की है अलो वेरा जैल फ्रेश नहीं लेना है ले ले चलेगा लेकिन आप उस फ्रेश अलो वेरा जैल का बनाया हुआ जो मास्क होगा उसे फॉरल लगाना होगा उसे आप स्टोर नहीं कर सकते इसलिए मैंने मार्किट का लिय कि गाड़ा होता गया है तो किस तरह नजर आ रहा है बस आपने फेटते रहना है जब कमप्लीट एकदम इसका टेक्स्चर क्रीमी आ जाएगा तब आप समझेगा कि यह तैयार हो चुका है अब आप इसे किसी बाउल या फिर किसी बॉक्स में स्टोर करके रख सकती हैं किसी भ पत्यों में ना कि सिर्फ एंटिबैक्टिरिल प्रापर्टीज होती हैं बलकि आपकी बालों से डैंडर्फ को दूर करता है आपके जड़ों को रिपेर करता है आपके जड़ों को अच्छे से क्लीन करता है ताकि आपके बालों में किसी बी तरह की प्रॉब्लम ना हो आपक कि यह फिनिश ना हो जाए एक ही बार में आपको रिजल्ट ना मिले तो मुझे जरूर बताईएगा बहुत ही बहती हैर स्पा क्रीम है जो कि आप घर पर बना रहे हो बहुत ही कम महनत के साथ और असर आपको मिल रहा है किसी भी बहुत महेंगी हेर स्पा क्रीम से बालो में और रोगना और इसके बाद नॉर्मल शैंपू कर सकती हैं, हफते में दो से तीन बार जरूर लगाएं I hope girls you like this video so please like and don't forget to subscribe my channel for new and latest update Thank you so much guys for watching, bye bye